अस्सलाम friends, welcome to my kitchen. आज आपके साथ टी स्टॉल CAKE की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, यानी कि गजरा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए मैंने परफेक्ट मेजरमेंट के साथ INGREDIENTS यूज़ की हूँ। इसको आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इस टाइम आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फर्स्ट 500 ग्राम maida, half के जी, 300 ग्राम SUGAR, इसके साथ 50 एम एल OIL, SUGAR के ऊपर ऑयल डाल दीजिए। 50 ग्राम सूजी, 1 EGG, 1 teaspoon baking soda, 1 tablespoon fennel seed यानी कि SAUNF। इसकी जगह आप ज़ीरा भी यूज़ कर सकते हैं। इसको थोड़ा क्रश करके इस तरह डाल दीजिए। इसको फर्स्ट अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। इस तरह इसको मिक्स करने के बाद दूध में इस आटा को गूंदना है। इन सारी चीज़ों अच्छी तरह मिलने के बाद दूध इस्तेमाल करना है। फर्स्ट 1 कप इस्तेमाल की हूँ। ये कप 90 एम एल का कप है। आटा टाइट गूंदना है। तो देखिए इस तरह टाइट गूंदना है। टोटली मुझे 90 एम एल के करीब करीब दूध का इस्तेमाल हुआ है। इसमें 1 टेबलस्पून या 2 टेबलस्पून आगे पीछे हो सकता है। इसको 2 हाफ में डिवाइड करके बेल लेती हूँ। इसको रेस्ट नहीं देना है।
MAIDA डस्ट करके बेल लेना है, एकदम बारीक नहीं, एक से डेढ़ इंच का थिकनेस में इस तरह स्क्वायर शेप में बेल लेना है।
इसको साइड्स को कट करके इक्वल स्क्वायर शेप बना लेती हूँ।
इसके बाद स्मॉल स्मॉल स्क्वायर्स कट करना है। इस तरह कट कर लेना है। मैं छोटा स्क्वायर्स कट की हूँ। अगर आपको बड़े स्क्वायर्स चाहिए तो और बड़ा स्क्वायर्स कट कर सकते हैं। कट करने के बाद स्क्वायर्स के बीच में थोड़ा सा कट लगा लेना है। इस तरह ध्यान से देखिए, इस तरह कट लगा लेना है। ऑयल में डालने के बाद ये फूल जाएगा। इस तरह कट लगा के सारी गजरा को अरेंज कर लेती हूँ। हस्बे ज़रूरत ऑयल डालकर हीट होने के बाद कम्प्लीटली फ्लेम लो कर देना है। लो करने के बाद वन बाय वन तेल ऑयल में डालकर फ्लेम लो रहना चाहिए इस टाइम। सारी गजरा नीचे बैठ जाना चाहिए फर्स्ट, उसके बाद टू थ्री मिनट्स बाद वो ख़ुद ऊपर आएगा। जब तक इसको कुछ नहीं करना है, फ्लेम भी बढ़ाना नहीं है। तो देखिए सारी गजरा ऊपर आ गया है। इस वक्त आप इसको टर्न करके थोड़ा सा फ्लेम बढ़ा लेना है। मीडियम फ्लेम में इसको और दो से तीन मिनट पका लेना है, जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। अगर आप फ्लेम बढ़ा देंगे तो अंदर से कच्ची रह जाएगी। ध्यान से इसको तलना है। अलट पलट कर चारों को दन गोल्डन ब्राउन होने के बाद इसको निकाल देना है। अगर फ्लेम लो ही रह जाएगा तो वो टूटने का चांसेस है। नेक्स्ट टाइम आपको फ्लेम कम्प्लीटली लो रख के आपको बताती हूँ। अगर फ्लेम लो रहेगा तो उस तरह फट जाएगा। That's it. इसको अब निकाल लेना है। अच्छी गोल्डन कलर आ चुका है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स एंड फैमिली को शेयर करना ना भूलें। अगर मेरा वीडियो आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो देखिए हमारी गजरा बनकर तैयार है। इसी तरह सेकेंड बैच भी प्रिपेयर कर लेती हूँ। ऑयल को फिर से हीट करके टोटली फ्लेम को लो करके गजरा को डालना है, वो ख़ुद ऊपर आएगा। अगर ऊपर आते समय आप फ्लेम को ना बढ़ाए तो इस तेल ही में फट जाएगा, टूट जाएगा। तो देखिए इस वक्त फ्लेम मेरा बिल्कुल लो है, इस तरह टूट जाएगा। अब फ़ौरन फ्लेम को मीडियम में रखकर इसको बराबर कर लीजिए। यही मिस्टेक है इसमें, अक्सर होने वाला मिस्टेक यही है। देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट, बाहर से क्रिस्पी टी स्टॉल जैसा गजरा बनकर तैयार है। आप भी ट्राई करिएगा फ्रेंड्स, ट्राई करके मुझे कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़, बाय, thanks for watching.